वेल्कम टू दा होम एकेडमी दोस्तो आज हम पढ़ेंगे जिग्राफी और जिग्राफी का आज हम पहला चप्टर पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन जिग्राफी में सबसे पहले मैं तो यह कह दूँ अगर आपको जिग्राफी पढ़नी है उसके लिए जो बुक्स है देखें ये एक बुक्स आती है जो कि जिग्राफी आफ इंडिया है लिखी गई है माजुद हुसैन जो इसके है ऑथर है और ये इसका पब्लिकेशन जो है मैकरागिल हिल एडीशन का है तो ये एक अची बुक्ष है जनरली यही हर कोई रिकमिनेट करता है और बहुत अची बुक्ष है बेसिक बिस में दिया हुआ है और इसके लावा हर वो चीज डिसकस की गई जो कि आपके सलेबस में है तो ये एक अची बुक्ष है उसके अलावा मैं आपको recommend करूँगा fundamentals of physical geography यह जो books है, यह NCRT की books है काफी अच्छी मानी जाती है यह भी NCRT की जो books होती है तो यह एक अच्छी book है उसके अलावा इंडिया physical and environment है तो यह वाली भी book अच्छी है यह textbook है, जिगराफी की 11th class की तो यह books अच्छी है देखें, market में जो books होती है वह बहुत सी books है आप कौन सी books ले तो हर कोई books हम लेनी सकते है तो यह जो NCRT होती है यह अच्छी मानी जाती है इनसे अच्छी जो है base है यह हर किसी study की इनमें दी होती है basic जो चीज़े है इसके अलावा जो NCRT इनी से पेपर जादा तर पूछे जाते है जो questions होते हैं इनमें से पूछे जाते है इनमें वह हर चीज़ को touch किया होता है basic से शुरू किया होता है advanced level तक किया होता है तो इसके अलावा जो आप Aryanth है या कोई और जो है जो भी बुक्स है वो भी market में available होती है जिमें कि आपका सारा syllabus cover किया जाता है जस्तों देखें market में बहुत सी बुक्स है जैसे कि विशाल की बुक है जो पुराना SSB का जीके SSB का पेपर हुआ था ये जो बुक्स आ रही है आचल market में सारी copy paste होती है यानि जो आपका Google से जो भी material निकलता है उन्हें copy paste करके बुक्स बना दिया होती है तो इसका proof अगर आप देखना चाहते हो देखें ये है हमारे पास विनूद की बुक्स इसमें question दिये हुए है या जो भी पेज़ी यहां पर देखिए to learn about a bird must click here ये क्या show कर रहे है click here क्या क्या मतलब है यानि ये गूगल में कहीं लिखा वाओगा ऐसा वहां से इसका copy किया होगा और paste कर दिया होगा एक book बना दी मेरा कहने का ये मतलब नहीं कि इस book से आप ये आपके लिए beneficial नहीं है बट ये है कि ये जो material है ये आपको google करके भी directly मिल जाता है तो hope जब भी आपको book लेनी होगी कोई एक book तो जिसमें एक सारा syllabus है वो तो एक ज़रूरी होती है आपको लेनी पड़ती है पर इस बात का भी दिहान रखना पहले अगर आप shop पे जाते हो book लेने उसको एक बार review कर लिया करो कि कैसी book है, page उलटा कर देख लिया करो तो जो geography है इसका जो meaning होता है देख इसमें 2 words है तो geo and graphi Greek में meaning होता है geo का earth and graphi का meaning होता है description तो क्या करता है geography में हम क्या study करते earth की description को study करते है हम जानते जो earth है इसकी जो physical division है जाल से कि इसमें mountains है, oceans है, lakes है, desert है, ठीक है ये जो चीज़े हैं इनमें variation है, सारी जो अर्थ है वो बराबर नहीं है, इनमें बहुत जादा variation है वो हम steady करते है जियोग्राफी में जो term geography है ये कॉइंड की है, इरिटोस जिन्स ने ये भी क्रीक के scholar थे जिन्होंने ये term geography है, ये coin की है multiple choice question में पूछी जाती है ऐसी चीज़े और जो first geographer थे, उनका नाम था हीका, twist, anthio, restus ये first geographer थे, तो ये जो बाते है जल्द, पूछी जाती है multiple choice question में ये basic है, आपको याद रखनी जाती है अब ब्रांची साथ geography की बात करूँगा, इसमें physical आती है यानि physical geography आती है ठीक है, human geography आती है physical geography है, human geography है उसके अलावा bio geography है ठीक है, फिर कुछ जो ब्रांची साथ geography की वो original approach की basis पे भी है तो पहले हम पढ़ते है physical geography के बारे में देखिए physical geography में जो ब्रांची साथ आती है इसके अंदर फर्दर जो tights है geography की उसमें geomorphology आता है क्या आता है geomorphology तो तो physical geography में जो हमें पढ़ना है वो है geomorphology, climatology, hydrology and soil geography तो basically जो पूछा जा सकता है वो यह है के जैसे के climatology is related to ऐसी चीज़े तो मैं पहले बोलता हूँ geomorphology देखे जो geomorphology है is devoted to the study of land forms land forms की हम इसमें study करते है उनका evolution देखते है और उनके जो भी related processes है वो हम देखते है geomorphology में फिर आता है climatology इसमें हम structure of atmosphere का जो structure है उसे पढ़ते है और उसके जो elements होते है जैसे के weather है, climate, climatic types है जो भी region है वो हम climatology में पढ़ते हैं तो याद रख लेना CLI, CLI, CLI से climate उससे कुछ related है यानि के atmosphere फिर hydro, देखे hydro क्या होता है जरनिल हम chemistry में बात करते है water को लिखते है hydro, FH2O hydro कहा जाता है यानि इसमें जो relation है वो किसे लेक है, rivers है, ocean है जो भी ऐसी चीजे है अर्थ के उपर जो भी जिनमें के पानी है जैसे के lakes है oceans है इनकी study हम करते है hydrology में फिर है हमारे पास soil geography soil से तो आपको पता चल रहा है यानि के इसमें हम soil की formation, soil की types soil, formation soil की types की study करते हम इसमें ठीक है उनकी आप fertility का status देखते है distribution का देखते है उनका use कैसे किया जाता है वो सब हम देखते है इसमें तो उसके बाद आता है हमारा human geography human geography तो next हमारे पास human geography में उसमें study करना है social यानि के culture geography population and settlement geography economic geography और historical geography इसके अलावा भी हमारे पाद political भी इसमें आएगा political geography में ही आता है तो क्या होता है social geography जैसे में इसका नाम बोला social and cultural देखे इसमें society की हम study करते है दरसल वो तो हम sociology में जैसे करते है मग इसमें जो society का जो relation होता है cultural elements से उनकी हम study करते है population settlement इसमें जो हम करते है यानि के जो density है sex ratio जो आप देखा जाता है या जो migration है ठीक है कहीं की distribution देखनी है growth देखनी है population की जो भी हम कहा सकते है settlement geography study the characteristic of the ruler and urban ruler or urban areas की जो भी हमने study करनी है उनकी settlement उनके बारे में जानना है उनका sex ratio कितना है उनकी density कितनी है किसी एक particular area में density कितनी है तो वो सारी चीज़े हम जो study करते है population geography में करते है फिर हमारे पास आता economic geography economic geography में हम नमारा agriculture आता है tourism आता है हमारी trade आती है ठीक है ऐसे factor जो भी है यानि कि जो infrastructure services है वो सारी हमारे पास economic geography में आती है फिर हमारे पास आता है historical geography देखे हर कोई region आता है उसके एक historical importance होती है ठीक है every region has undergone some historical experiences before returning the present day status तो उसमें क्या किया जाता है कोई जो भी एक region में अगर कोई region है उसमें आजसा ऐसा एक temporal change आती है ठीक है वो सारी हम study जो करते है उस region के बारे में वो किसमें करते है historical geography में change जो की study करते है इसी में करते है तो उसके बाद आता है political geography तो political geography है हम इसमें political angle से देखा जाता है land को political angle से यानि कि मैं कह सकता हूँ जैसे कि space को देखा जाता है जो neighboring countries की boundaries है उन्हें study किया जाता है political geography में ठीक है हम framework करते है to understand the political behavior of the population तो इसके अलाब अब आधा space relation जो भी मैंने कहा political events जो भी है उनकी stadium करते है political geography में तो next हमारा है bio geography तो bio geography एक ऐसा subject है bio geography जिसमें हम relation देखते है और interface देखते है जो भी हमने physical geography देखा और हमने जो human geography देखा जैसे इसमें example है जो हम पढ़ते है वो इसमें plant geography आती है ठीक है तो plant geography में हम क्या study करते है जो natural vegetation है किसी खास habitat में देखे बाटनी में हम plants के study करते है बट plants की जो habitat है यानि किस region में कौन से plant पाई जाते है जैसे के देवदार पाई जाते हमारे यहां पर जमूर कश्मीर में वैसी मैं बात कर रहा हूं तो किस location में कौन सा plant पाया जाता है उसकी जो हम study करते है वो हम plant geography में study करते है उसके बाद हमारे पास आते है zoo geography zoo geography जो है zooology से related यानि किसमें हम animals की study करते है animals की study नहीं animal के habitat की study जाता है किस environment में वो रहते है यह चीजे फिर हमारे आता है एक और जैसे के ecology जैसे आप ecosystem भी कहते हो ठीक है इडिल्स बिदा scientific study of the habitat and characteristics of the species जैसा कि मैंने नहीं में कहा habitat की study की जाती है scientific और characteristics देखिया जाती है हर species की हम characteristics देखते है है वो किस location में रहे रही है किस तरीके से रहे रही है फिर हमारे पास आता है environmental एनवाइरोनमेंटल जेओग्राफी next आता है इसमें हम देखते है environmental जो problems होती है जैसे के land gradation pollution है ठीक है और conservation has resulted in the introduction of this new branch that is environmental geography तो जो भी हमारे पास हो रही है population के जो भी concern है जैसे के pollution है हमारे पास soil conservation है जो भी method इसमें है वो हमारे अनवाइरोनमेंट से जो भी related है तो वो हम पढ़ते है environmental geography में कुछ हमारे पास original approaches भी होती है जैसे के original studies की जाती है जिसमें macro, meso and micro original studies होती है उसके अलाबा original planning होती है जैसे के ruler planning होती है ton planning होती है urban planning होती है वो भी branches of geography में अड़ा किस approach पे original approach भी की जाती है तो उसके अलाबा NCRT book का question है which of the flowing scholar coined the term geography जैसा के हमने अब यह पढ़ा erytho sthins तो यह question जो है multiple choice question जो NCRT में दिये है वो cover करने की कोशिश करेंगे साथ साथ जो भी हम पढ़ेंगे तो which of the flowing coined the term geography तो अभी हमने वीडियो में भी पढ़ा था इनके बारे में एक और question दिया गया है which of the flowing discipline attempt the temporal synthesis option is sociology, anthropology, geography and history पूछा है temporal synthesis के बारे में तो इसमें मैं कहा दूँ जो geography है यह एक ऐसा discipline है synthesis का जिससे हम कहते है spatial synthesis और जो हमारी history होती है वो होती है temporal synthesis history जो होती है वो होती है temporal synthesis तो यह NCRT के question है यह तो आपको तियार कर लेने चाहिए बाकि जो भी बहुत से books होती है market में उनमें बहुत से variety के question दिये होते है बड़ जो NCRT के है basic question यह आपको कम इसकम याद होने चाहिए तो क्या होती है यह important होती है बहुत अब मैं शुरू करता हूँ अर्ली जो theories है उनके बारे में जो origin of थर के theories देता गया जिनमें कुछ popular है जैसे के जर्मन फिलोस्पर है इमेनल कांट उन्होंने दिया फिर लेपलास्प ने दिया जो के mathematician थे तो उनके बारे में मैं थोरे सब बोलता हूँ जो theories है देखिए पहली जो था gaseous hypothesis था gaseous hypo this is दूसरा में आता था nebular nebular hypo hypothesis फिर हमारे पास आता था tidal hypothesis अब जो gaseous hypothesis था मैंने जैसा के आपको बोला किस ने दिया था German के थे philosopher जिनका नाम था eminal count कुछ ऐसी spelling है spelling लिख देता हूँ i-double-m-a-n-u-e-l-m-n-l-k-a-n-t फिर जो nebular hypothesis था आपका मैं ऐसे difference से करा देता हूँ ताके याद रहे nebular hypothesis जो था वो दिया गया था लेपलास ने ये लेपलास के लिए मैं आपको बोल दूँ ये एक mathematician है जो आप math में transformation पढ़ते हो कैसे दिखाते है function को कैसे convert किया जाता है कि एक transform किया जाता है लेपलास transformation बहुत important topic है mathematics में वो दिया गया था लेपलास में उसके अलावा इनोंने nebular hypothesis भी दिया है फिर हमारे पास आती है टाइडल hypothesis ये दिया था जीन्स एंड जेफरीज ने जीन्स एंड जेफरीज ने दिया वा था टाइडल hypothesis तब कैसे hypothesis के बारे में ये था ये मानता था जो clouds है यानि कि जो बादल है वो flat हो गए है और वो gravity की मदब से वो नीचे आगए और नीचे वो settle हो गए है और उनने अर्थ को बनाई है तो क्या कहता था लिख दो clouds of gases flattened down under the gravity to create the earth एक और बात मैं repeat कर रहा हूं clouds of gases flattened down under the gravity to create earth दूसरा आता है nebular hypothesis यह यह मानता था जो अर्थ है वो बनी है by solidification of ring thrown away by the rotating nebular बोलता था यह जो nebular होता है यह sun हो है तो बोलता था sun के इर्दगिर्द एक और nebular था जिसे जो जिसे nebular बोला इसने ठीक है nebular sun के लिए यूज किया था इसने कि इर्दगिर्द एक neighboring nebular था तो उसकी जो solidification हुई है उस रिंग को जो solidify किया है वो solidify होने के बाद जो sun ने इसको centrifugal 4 से दूर फेक दिया गया अज़ा दूर फेक दे गया वो जो है वो नीचे जाके settle down हो गया वो solidify हो गया ठीक है rotating जो nebular था जो घूम रहा था sun के इर्दगिर जो घूम रहा था वो settle down हो गया अर्थ और वो उसने अर्थ बना दी फिर हमारे पास एक और थूरी आती है जो जीन्स है एन जेफ्रीज ने दी वो क्या प्रपोस करता था effect of two nebular informing the earth यह बोलता था यहां पर जो दो nebular है उनका जो effect था अर्थ बनाने में इन्ही का effect था इन दो nebular का अर्थ बनाने में यह तो थी हमारी कुछ परानी थूरी अब जो में modern थूरी आती हूं उनमें हमारा आता है big bang hypothesis मैं यहां पर लेख देता हूं big bang hypothesis तो यह क्या कहता था it is also इसको हम कहते expanding universe hypothesis क्या कहते expanding इसका यह माना था जो universe है वो लगातार expand होती जा रहा है वो expand होती जा रहा है तो इसके लिए आप एक experiment भी कर सकते हो क्या मतलब इस expand होने का universe का हमारे पास एक balloon है यह balloon है ठीक है अब इस पर हम कुछ dots लगाते हैं इस पर एक dots इदर एक dot इदर एक dot इदर अब यह कहता था कि एक time आया था जब इसे inflate किया गया example ले लो inflate किया यानि कि हमने year भर ली balloon में balloon का क्या size बढ़ा हो गया ठीक है अब यह जो star थे यह जो star थे यह जो star थे इनका distance बढ़ती गया यह मतलब था इसका expand होने का कि यह जो है अर्थ यह जो है universe यह ऐसे expand हुआ है तो मैं कह दूँ यह कहता था एडविन हबल ने यह प्रपोस किया था 1920 में क्या नाम था scientist का एडविन हबल इसने दी थी क्या थूरी दी थी Big Bang Theory और Big Bang Hypothesis भी कहते हैं हम उसे और वो क्या कहता है दा जो हमारा universe है वो क्या हो रहा है expand हो रहती जा रहा है जैसे जैसे time pass हो रहा है जो galaxies है वो एक दूसरे से दूर चलती जा रही है तो हमने जो experiment देखा expand का मतलब क्या होता है कुछ यही इस basic जो idea है इसका यही था लाश्ट पर क्या हुआ जो balloon की example थी वो partially correct है क्योंकि यह देखा गया जो galaxies है वो एक दूसरे से जादा दूर नहीं गही है तो जो यह है यह जो hypothesis था यह नहीं sport करता था expansion of the galaxies को जो इसने कहा था इसके गलेक्सी जो है वो expand हो रही है बट एक्चुली में यह जो था यह से sport नहीं कर रहा था उसके बाद जो था इसने कुछ और पास्टिलेट्स थे इसके बिग बैंक थोरी के तो मैंने एक चार्ट सा बना दिया इससे आप समझ लो बिग बैंक कहा रहा था जो हमारा universe है वो एक small volume था इस small volume में बहुत जादा temperature था ठीक है जो यूनिवर्स था वो एक tiny ball था कहने का मतलब उसके अंदर जो volume था बहुत कम था क्योंकि वो tiny ball था temperature जो था बहुत ज्यादा था infinite temperature था जो density थी वो infinite थी उसके बाद क्या हुआ जो tiny ball था यह explode हो गया ठीक है explode हो गया explode होने की विज़ा से expansion हो गया यानि बहुत फैलती गया फैलती गया फैलती गया बड़ा हो गया और जो यह event हुआ था था 13.7 billion years अगा हुआ ठीक है billion years ago तो जो पुछा जाता है आप वो इसमें यह कहा जाता है कि big bang का जो event हुआ था 13.7 billion years अगो option में 13.7 होगा billions की ज इसमें जो कुछ है जैसे 4.6 billion यह जो चीज़े है यह mix कर देती आपको यह event याद रख रहा है big bang का जो event हुआ था वो कब हुआ था 13.7 years अगो हुआ था जब यह event हुआ था उसके बाद ही बोलता है जो temperature है वो suddenly drop होने लगा ठीक है यह जो event हुआ था यह fraction of second के लिए बोल रहा था कि यह हुआ और अचानक से जो explode रूरने के बाद expand हो गया उसके बाद जो है temperature वो slow down होती गया आइसा ऐसा जो temperature slow down होती गया तो कहने लगा बाद में कितने years के बाद 30 lakh years लगे big bang temperature जो था वो बाद में drop हुआ 4500 Kelvin तक and gave rise to the atomic matter इसने rise दिया it give rise to the atomic matter तो यहां से atomic matter आए ठीक है और यू जो universe था वो उसने कहा उस time कि universe उसके बाद से transparent हो गया यह कुछ summary सी मैंने कह दी आपको तो यह journal जो summary थी big bang की थी तो big bang theory के मुताबिक आज भी हमाया जो universe है वो expand होती जा रहा है तो जो इसके इसका मतलब जो था जो space है galaxies के बीच में वो भढ़ती जा रही है universe है वो हमेशे के ले expand होती जाएगा थोड़ा थोड़ा ही होगा मगर होगा तो इसके अलावा जो big bang का alternative था पूछा जाता है alternative of the big bang theory वो है holly's concept holly's concept था जो के big bang का alternative था तो यह भी एक point है याद रख लेना अब हम देखेंगे जो हमारा जो अर्थ है nature of the earth है उसके बारे में देखें जो हमारा अर्थ है यह एक layered structure है कहने का मतलब जो अर्थ है इसमें layers बनी है यह suppose हमारी अर्थ है इसमें different different layers है ठीक है पहली जो layers है उसे हम crush बोलते हैं क्या कहते हैं? क्रश्ट फिर जो layer है mental कहते हैं और फिर जो layer है core कहते हैं क्या कहते हैं क्या कहते हैं क्या कहते हैं क्रश्ट है mental है यह तीन हमारे पास layer है तो इनके बारे में जो याद रखना है Crust में यानि कि ये जो तीन है ये क्या है नेचर आफ अर्थम पढ़ रहे हैं अर्थ की तीन लायर्स हैं Core है, Mental है, Crust है जो हमारा पहला है Crust उसमें जो इसके अंदर जो Element होते है वो Silica है और पलस Aluminium होता है Mental में जो Elements होते है वो silica plus magnesium होता है जो core होता है इसके अंदर outer core होता है inner core होता है जो outer core होता है उसके अंदर जो element होते है nickel plus iron और इसमें सिर्फ iron होता है core में ठीक है उसके अलावा जो density पुछी जाती है इनकी बहुत जाता पुछा जाता है ये भी सबसे low density crushed की है यानी जो हमारी ये वाली layer at low है फिर इसकी जो है वो medium है और इसकी high है और इस density की अगर value की मैं बात करूँ तो इसमें जो है 2.7 gram per cubic centimeter इसमें जो है 5.68 gram per cubic centimeter और इसमें है 17.3 gram per cubic centimeter तो 2.7 के बाद जो unit है unit में लिक रहा हूँ gram per centimeter का cube यानी एक centimeter का अगर हमारे पास एक cube है ठीक है एक centimeter का cube है इसके अंदर 2.7 gram है तो unit है जो gram centimeter का cube है kilogram नहीं है gram cubic centimeter है अब कौन सा element किसमें है ये तो मैंने आपको कहती है आपट इसका एक code है याद रखने का ठीक है crust को हम लिखते है sial silica plus aluminium sial sial silica plus aluminium mental को लिखते हैं siama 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 silica plus magneze और इसके लिए याद रखो knife ठीक है knif knife नहीं knife खाली यानि nickel plus iron इसमें element है कौन सा element इसमें होता है तो ये याद रखने का तरीका मैंने आपको कुछ बोल दिया अब हम देखेंगे next topic basic है ये जो मैं कह रहा हूँ भी आपको ये summary है NCRT की और जो बड़ी book है तो basic है इन में से भी काफी question पूछे जाते है basic में से भी देखें solar system solar system क्या होता है इसके अंदर हमारे पास sun होता है और plus eight planets होते है अब इन planets के बारे में तो हम पढ़ लेंगे क्या होता है कौन कौन से planet होते हैं Mercury, Venus ये मैंने एक code बना दिया देखें Mercury, Venus, Earth Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune ये हमारे पास eight planets होते हैं पहले nine थे ठीक है फिर बाद में drop माना गया है पिलोटो ये एक code है तो याद रख लेना ये आता है ये इस तरीके से मैंने code बनाया है कि ये sun है और sun से ऐसे तो ये आता है कि कौन से planet ये number के साथ याद रखना है planet तो आप याद रख लोगे सारे पहले sun है ठीक है sun के बाद आ रहा है Mercury फिर Venus अर्थ नमबर पूछा जाता है कि कौन से planet किस ताइम पे आ रहा है तो इसके लिए एक मैं फार्मॉला आपको बोलता हूँ याद रखने के लिए माई वैरी एजुकेटिड मदर जैस्ट सर्व अस नाइस पीजा ठीक है तो यह कोड अगर याद रखोगे तो आपके element यह जो हमारे planets है यह आपके याद हो जाएंगे लाइन से याद हो जाएंगे तो अब इन planets के बारे में अगर मैं आपको कहूं इनकी जो समरी है basic जो इनमें पूछा जाता है कौन सा brightest कौन सा देखिए जो planets है वो rotate करते है from west to east west से east की तरफ planet जो है rotate करते है मगर यहाँ पर एक exception है वो यह जो हमारे पास venus है और जो uranus है वो rotate करते है east to west याद रख लेना चीक है उसके अलावा जो Jupiter है है the largest number of satellite यह points है note करो मैं लिखूंगा नहीं Jupiter है the largest number of satellite और वो satellite कितनी है 63 Venus and Mercury के लिए पास 11 satellite जो brightest है वो Venus है और जो closest है वो Venus है smallest Mercury है चीक है देखिए अब हमारे पास planets के बाद sun यह मैंने sun का एक कुछ जर्नल सा overview सा बना दिया है जो 99% जो mass है solar system का वो क्या है sun का 99% mass of solar system is sun जो glowing surface जो होती है sun की उसको बोलते है photosphere तो इस figure में जैसे यह जो dots है यह है photosphere glowing surface होती है photosphere above the photosphere is the chromosphere photosphere के जो उपर होते है वो क्या होते है chromosphere यह जो है chromosphere है photosphere से उपर क्या आते है हमारे chromosphere ठीक है और जो chromosphere होता है यही होता है red color का red color का and beyond it is the magnificent corona which is visible during the eclipse इस से पीछे जो है वो है magnificent corona यह जो point दिख रहे है ना डार डार magnificent corona यह visible होता है जब eclipse लगता है जैसे के lunar eclipse लगा या solar eclipse जो लगे उस time जो है यह visible होते है ठीक है corona उसके बाद आता है जो gases इसके अंदर होती है वो hydrogen and helium होती है तो वो जो burn हो रहती है यहां पर कौन-कौन सी hydrogen and helium तो इससे हम बोढ़ सकते है burning core ठीक है फिर जो temperature इसके अंदर होता है sun के अंदर होता है प्रिजन 6000 degree sun centigrade होता है और इसके लिए एक और बात है यह 10 रिश्ट पॉर 6 ताइम्स bigger than the earth sun जो है 10 रिश्ट पॉर 6 ताइम्स bigger than the earth इसके diameter की अकर मैं बात करूँ 1391980 km है जो time taken by the sunlight to reach the earth यह sunlight है जो के अर्थ की तरफ आ रही है अगर यह हमारी अर्थ है इसमें जो time लगता है वो है 8 minute 16.6 second note करो यह points को important है और जो temperature है core का वो है 15 degree centigrade इतना जो है वो temperature होता है उसके लावा जो है planets के बारे में मैं थोड़ा और बोल दूँ देखे Venus Venus के बारे में पहली बात brightest planet hottest planet morning and evening star भी कहा जाता है इसे ठीक है और यह है nearest planet to the earth इसके अलावा slowest rotation in the solar system Venus की जो है solar rotation है solar system में earth twin भी कहा जाता है इसको इसके अंदर जो है 92-90% of the carbon dioxide होती है कितनी 92-92% of CO2 70% इसके अंदर कापी इसके इसके अंदर य। बहुट बहुत रदेट可能 झाल झाल